नमस्कार, आप देख रहे हैं biz tak, मैं हूँ रजत देवगन। एक और दिन बहुत बेहतरीन गुजरा इंडियन मार्केट्स के लिए। अगर अंतर्राष्ट्रीय संकेत देखते तो यूएस मार्केट्स यानी कि डाउ और नैस्डैक प्रीवियस सेशन में बहुत तगड़ी क्लोजिंग करके गए थे, लेकिन आज शुरुआती सत्र में एशियन मार्केट शो कर रहे थे कि हो सकता है कि एक दायरे में फंस जाए इंडियन मार्केट्स। लेकिन हुआ क्या, जैसे ही ओपन हुए पचानवे पॉइंट्स के गैप अप के साथ तो एक और बार चौंका दिया इंडियन मार्केट्स ने और उसके बाद एक दायरे में फंस गए। 16,920 के लेवल को निकालना, उसके ऊपर टिकना बहुत मुश्किल हो रहा था इंडियन मार्केट्स के लिए। लेकिन लेटर हाफ में, और वो भी अंतिम एक घंटे में जिस तरीके की खरीदारी और जिस क्वांटम की खरीदारी देखने को मिली है, तो कह सकते हैं कि आज तो बहुत रिलीफ हुआ और ज़बरदस्त खरीदारी आज के सत्र में होती हुई नजर आई है। कुल मिलाकर एक सौ चौरासी अंकों की बढ़त निफ्टी पे देखने को मिली। क्लोजिंग बेसिस पे 16,955 का स्तर। निफ्टी बैंक 421 अंक मजबूत हुआ। निफ्टी बैंक और निफ्टी लगभग लगभग दिन के उच्चतम स्तर पे बंद होते हुए नजर आए हैं। सेंसेक्स 611 अंकों का उछाल आज के सत्र में देखने को मिला। एडवांस डिक्लाइंस में निफ्टी के 42 ऐसे शेयर्स जहां पर हरे निशान की क्लोजिंग हुई और मात्र 8 शेयर्स लाल निशान की क्लोजिंग। कुल मिलाकर ब्रॉडर मार्केट्स में 77% शेयर्स हरे मार्केट हरे निशान में क्लोज होते हुए नजर आए हैं और फ्यूचर्स में लगभग 89% शेयर्स में आज के सत्र में रही है खरीदारी। इंडिया विक्स आज भी वोलेटिलिटी कूल ऑफ हुई है, लगभग साढ़े पाँच परसेंट इंडिया विक्स घटकर आया है, सोलह पॉइंट पाँच आठ का आंकड़ा है। लेकिन सबसे एक्टिव स्टॉक्स, आज की जो स्टोरी थी वो थी एंटरटेनमेंट सेक्टर से, क्योंकि जी और सोनी का मर्जर अप्रूव हुआ, बोर्ड ने मंजूरी दे दी, डेफिनेटिव एग्रीमेंट साइन कर दिया और ये देश की दूसरी सबसे बड़ी एंटरटेनमेंट एंटिटी बनेगी। तो उसके चलते आज फोकस शुरुआती सत्र से ही जी के स्टॉक में था। हालांकि उतना जी एंटरटेनमेंट आज के सत्र में प्रदर्शन नहीं कर पाया, लेकिन फिर भी कुल मिलाकर अगर कारोबारी वॉल्यूम देखें और टर्नओवर देखें तो सबसे ज़्यादा इसी स्टॉक का था, दो हज़ार चार सौ उनतालीस करोड़ का कारोबार। इसके अलावा रिलायंस इंडस्ट्रीज 1912 करोड़ का कारोबार और ये स्टॉक भी लगभग सवा दो परसेंट के आसपास उछलता हुआ नजर आया। टाटा मोटर्स में एक हज़ार बासठ करोड़ का कारोबार हुआ और मेट्रो ब्रांड्स में 938 करोड़ का कारोबार हुआ। आज ही ये कंपनी लिस्ट हुई और हालांकि लिस्टिंग फीकी रही, इशू प्राइस 500 का था लेकिन उसके मुकाबले ओपन हुआ चार सौ सैंतीस पे, यानी कि कुल मिलाकर साढ़े बारह परसेंट डिस्काउंट पे ओपनिंग होती हुई नजर आई। संभलने की कोशिश की और दिन की क्लोजिंग 502 के लेवल के आसपास की है, यानी कि कुछ मिला नहीं निवेशकों को, रिटर्न मिले नहीं, सपाट क्लोजिंग आज के सत्र में। इसके अलावा निफ्टी अगर गेनर्स की बात करें तो आज हिंडाल्को का दिन था, लगभग चार परसेंट उछला ये stock. Tata Motors, Divi's Labs, Eicher Motors और बजाज फाइनेंस जैसे स्टॉक्स तीन परसेंट से साढ़े तीन परसेंट मजबूत होते हुए नजर आए। निफ्टी लूजर्स में एसबीआई लाइफ को पाएंगे आप, विप्रो, ग्रासिम, अदानी पोर्ट्स और नेस्ले जैसे स्टॉक्स हल्की कमजोरी के साथ आज के सत्र में बंद होते हुए नजर आए। सेक्टर स्पेसिफिक तो एक्शन उन सेक्टर्स पे ज्यादा था जो पिछले कुछ दिनों में तगड़ी पिटाई झेल रहे थे और निचले स्तरों से आ गई खरीदारी। आज नंबर आया रियल्टी स्टॉक्स का, जिसमें ब्रिगेड आठ परसेंट ऊपर, लोधा में लगभग छह परसेंट के रिटर्न्स मिले, प्रेस्टीज एस्टेट्स ओबरॉय रियल्टी और शोभा जैसे स्टॉक्स तीन परसेंट से साढ़े पाँच परसेंट के आसपास की मजबूती शो कर रहे थे। फार्मा स्टॉक्स का दिन था आज। लेटर हाफ में तो बाइंग और एग्रेसिव हो गई। ग्रैन्यूल्स दिन के उच्चतम स्तर के आसपास की क्लोजिंग है, चार परसेंट तेज। एपीएल लिमिटेड लगभग पौने चार परसेंट के उछाल के साथ बंद हुआ। डिविस लैब्स, अरबिंदो फार्मा, ल्यूपिन जैसे स्टॉक्स तीन परसेंट से साढ़े तीन परसेंट मजबूत हुए। मेटल्स का दिन था आज जिसमें वेल्सपन कॉप लीड कर रहा था, पाँच परसेंट ये स्टॉक तेज था। नालको, हिंडाल्को, हिंद कॉपर, टाटा स्टील जैसे स्टॉक्स दो से पाँच परसेंट मजबूत होते हुए नजर आए। और सरकारी बैंक्स हालांकि उतनी एग्रेसिव खरीदारी नहीं थी, लेकिन दिन की शुरुआत में थोड़ी बहुत पकड़ मजबूत करा था कैनरा बैंक, तीन परसेंट ऊपरी स्तर पर थोड़ा रिट्रेस जरूर हो गया। इसके अलावा bank of Maharashtra, union bank, SBI, bank of India जैसे स्टॉक्स में हरे निशान की क्लोजिंग होती हुई नजर आई है। ऑटो सेक्टर बहुत पिटाई झेल चुका ये सेक्टर है, लेकिन अब टाटा मोटर्स निचले स्तरों से पलटा तो साढ़े तीन परसेंट ऊपर, आयशर मोटर्स तीन percent, tube investment, Balkrishna industries और एक्साइड जैसे जो पेरिफेरल्स हैं, ऑटो एंसिलरी से जुड़ी जो कंपनियां हैं, वहां पर आज के सत्र में अच्छी तेजी बनी। न्यूज इंपैक्ट पड़ा, पहले नंबर पे आया इंडिया सीमेंट जो साढ़े पाँच परसेंट उछल गया। खबर यहाँ पर यह थी कि आर के दमानी ने अपना स्टेक बढ़ाया यहाँ पर इक्कीस पॉइंट एक चार परसेंट से बढ़ाकर बाईस पॉइंट सात सात परसेंट कर दिया है और ये एक पॉजिटिव ट्रिगर इंडिया सीमेंट के साथ जुड़ गया। इसके अलावा डेल्टा कॉर्प, यहाँ पर खबर ये थी कि H D F C trustee company ने खुले बाजार से 10 लाख शेयर्स परचेज किए हैं, जो कुल इक्विटी का 0.37 परसेंट हिस्सा बैठता है। स्टॉक में मिल गए तगड़े रिटर्न, पाँच परसेंट से ज़्यादा तेज। जीएमआर इंफ्रा इंटरेस्टिंग था, साढ़े सात परसेंट तेज हुआ और यहाँ पर तो कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज की जो रिपोर्ट आई वो बहुत शानदार थी। उन्होंने फेयर वैल्यू जो है फोर्टी नाइन रुपीज समझी है स्टॉक की, निचले स्तरों से जो पलटा साढ़े सात परसेंट तेज हो गया। डिक्सन टेक बाजार बंद होते होते खबर आ गई थी कि आईटी डिपार्टमेंट की कुछ रेड की खबरें आई, छापेमारी की इनकी कुछ यूनिट्स पे, उसके कारण ऊपरी स्तरों पर बहुत ज़्यादा बिकवाली हमने इस स्टॉक में आती देखी। कुल मिलाकर डेढ़ परसेंट आपको गिरता हुआ नजर आएगा, लेकिन हायर लेवल से तगड़े तरीके से टूटा। दीपक नाइट्राइट, यहाँ पर खबर ये थी कि इनकी फंड रेजिंग की अप्रूवल इनको मिली है, 2000 करोड़ रुपए जुटाने जाएंगे ये, और क्यूआईपी के जरिए ये रकम जो है ये जुटाई जाएगी। लगभग ढाई परसेंट तेज हुआ दीपक नाइट्राइट। एफएनओ गेनर्स में आज का दिन जीएमआर इंफ्रा ऑब्वियसली साढ़े साढ़े सात परसेंट ऊपर, Birla soft, SRF, Motherson Sumi, India cement और मन्नापुरम जैसे स्टॉक्स पाँच परसेंट से सात परसेंट ऊपर। इसके अलावा IDFC first bank, Delta Corp और नालको जैसे स्टॉक्स पाँच परसेंट से ज़्यादा की तेजी शो करके गए। मिड कैप कैटेगरी में अब हो रहा है कैचअप प्ले। निचले स्तरों से जो आज पलटा उसमें था कैपरी ग्लोबल, इस स्टॉक में तेरह परसेंट साढ़े तेरह परसेंट को उछाल था। सेंचुरी टेक्सटाइल कमाल कर रहा था ये स्टॉक, दस परसेंट ऊपर। Minda industries, Thirumalai chemical, IFL securities, ये तमाम स्टॉक साढ़े सात परसेंट से आठ परसेंट मजबूत थे। आईडीएफसी, टीसीआई एक्सप्रेस और एमटीएआर टेक्नोलॉजीज जैसे स्टॉक्स में साढ़े सात परसेंट के रिटर्न मिले। Bajaj electrical, IFCI, HIL जैसे स्टॉक सात परसेंट मजबूत और Hind oil Hind oil exploration Minda Corp, Green Panel, Just Dial, Radico ये सूची में ऊपरी पायदान पे हैं। पाँच परसेंट से छः परसेंट के आसपास का रिटर्न इन तमाम स्टॉक्स में आता हुआ नजर आया। लेकिन प्राइमरी मार्केट में सी एम एस इन्फो सिस्टम्स कल बंद होने जा रहा है। अभी तक बासठ परसेंट सब्सक्राइब हुआ है। कुल मिलाकर कंपनी की योजना है कि वो 1100 करोड़ रुपए जुटा ले। लिस्टिंग है कल, इंटरेस्टिंग लिस्टिंग है मेड प्लस हेल्थ की, क्योंकि ये बावन साढ़े बावन गुना सब्सक्राइब हुआ था इशू। अब कल के दिन में लिस्ट होता हुआ नजर आएगा मेड प्लस हेल्थ। अब क्या नेक्स्ट क्या हो सकता है मार्केट में टेक्निकल रूप से और फंडामेंटल रूप से? हम बार बार कह रहे थे कि अब कहीं ना कहीं क्रिसमस पास आता चले जाएगा तो Santa Rally की हो सकता है कि शुरुआत होती हुई नजर आए। डेफिनेटली पिछले दो दिनों में जो हम पलटे हैं और उम्मीद से ज़्यादा निचले स्तरों से जिस तरीके की बिकवाली हमने देखी थी, वहीं से ही हमने एक रिवर्सल देखा है। 16,410 इस लेवल से, ये निचला लेवल था जो इस बार इस गिरावट का हमने देखा है, वहाँ से जो पलटे हैं और अब हम 17,000 के लेवल के बेहद करीब आके कामकाज करना शुरू कर दिया है। तो कह तो सकते हैं कि हाँ, निचले स्तरों से जो खरीदारी होनी थी वो हो गई, लेकिन जब तक कोई रिवर्सल का सिग्नल मिलता नहीं तब तक आपको समझना चाहिए कि ट्रेंड इज़ योर फ्रेंड, यानी कि तेज़ी हो सकता है कि भारतीय बाजारों में और देखने को मिले। अब 17,000 के लेवल को निकालते हैं कि नहीं वो कहने वाली बात होगी, या फिर कंसोलिडेशन में पहुंच जाते हैं कि नहीं, लेकिन फिर भी अभी तक पकड़ तो है मजबूत जो पिछले दो दिनों में ट्रेडर्स ने बनाई है वो ठीक है, निचले स्तर से खरीदारी आ चुकी है। तो हम रेजिस्टेंस लेवल ऊपर शिफ्ट करेंगे और सपोर्ट लेवल्स को भी अब ऊपर लेके आएंगे। रेजिस्टेंस मार्केट का आप 17,030 पहला रेजिस्टेंस और 17,150 ये अल्टीमेट रेजिस्टेंस हो सकता है, और निचले स्तरों पर जो सपोर्ट निकलेगा वो अब 16,800 और उसके नीचे 16,650। तो हो सकता है कि Santa Rally की शुरुआत हो गई हो इंडियन मार्केट्स में। उम्मीद करते हैं कि एफ आई एस के कुछ बाइंग फिगर्स देखने को मिले, क्योंकि बहुत ज़्यादा बिकवाली वो ऑलरेडी दिसंबर महीने में कर चुके हैं। उनकी तरफ से अगर खरीदारी शुरू हुई तो इन लेवल से भी इंडियन मार्केट्स में अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि एफ आई एस लौटते हुए नजर आएँ।